Hello and welcome to the UPSC Analyzer. Today we will discuss newspaper analysis dated 5th of April 2023. First news है Gandhi's pursuit of Hindu Muslim unity provoked Hindu extremist RSS was banned for some time. तो क्या न्यूज़ है? तो लास्ट ईयर एनसीईआरटी की टेक्स्ट बुक्स को रैशनलाइज किया गया था। क्यों रैशनलाइज किया गया था? तो उसका ऑफिशियल रीज़न तो यही बताया गया कि कोविड के दौरान यहाँ पर बहुत ज़्यादा लर्निंग लॉस हुए और स्पीडी लर्निंग रिकवरी हो सके उसके लिए डिसाइड किया गया कि जो इंपॉर्टेंट पोर्शन नहीं है, बेसिकली जो थोड़ा कम इंपॉर्टेंट पोर्शन है उसको हम रिमूव कर रहे हैं। लेकिन उस समय बुक्स की प्रिंटिंग नहीं हो पाई, उसका रीज़न ये था कि टाइम की कमी थी और उसके लिए एनसीईआरटी ने एक ऑफिशियल डॉक्यूमेंट रिलीज़ किया था कि ये सारा पोर्शन डिलीट किया जाता है और इसको पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, लास्ट ईयर की न्यूज़ थी, खत्म हो गई। अभी की न्यूज़ में आया है तो बेसिकली जब यहाँ पर बुक्स की रीप्रिंटिंग होती है तो बहुत सारा पोर्शन ऐसा हमें नहीं मिलता है बुक्स में जो कि एनसीईआरटी के ऑफिशियल डॉक्यूमेंट में नहीं था। बेसिकली यहाँ पर एनसीईआरटी ने अपने ऑफिशियल डॉक्यूमेंट में नहीं बताया था कि ये पोर्शन यहाँ पर डिलीट किया जा रहा है, लेकिन एक्चुअली उस पोर्शन को यहाँ पर डिलीट कर दिया गया। अब कौन सा पोर्शन डिलीट किया गया वो यहाँ पर बताया गया। फॉर एग्जाम्पल, जब गांधी जी का असासिनेशन हुआ था उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ऑर्गेनाइजेशंस के ऊपर क्रैकडाउन करना शुरू किया था जो कि कम्युनल हेट्रेड फैला रहे थे, और इस क्रैकडाउन में जो आरएसएस है इसको भी बैन किया गया था। तो आरएसएस को बैन किया गया था, ये वाला पैराग्राफ हटा दिया गया। 2002 में जो गुजरात राइट्स हुए थे उसको लेकर एक पैराग्राफ था कि बेसिकली यहाँ पर क्लास की वजह से, एथनिसिटी की वजह से, रिलीजन की वजह से कैसे सेग्रीगेशन होता है और यहाँ पर घेटोआइजेशन होता है। घेटोआइजेशन क्या होता है? बेसिकली एक कम्युनिटी किसी पर्टिकुलर एरिया में रहने लग जाए, इसको बोलते हैं घेटोआइजेशन। तो इस पैराग्राफ को यहाँ पर डिलीट कर दिया गया है। तो वही सारी बातें यहाँ पर मेंशन है। तो गांधी जी को पर्टिकुलरली डिसलाइक किया जाता था उन हिंदूज़ के द्वारा जिनको कि ये लगता था कि जैसे पाकिस्तान मुस्लिम्स के लिए है वैसे ही जो इंडिया है ये हिंदूज़ के लिए होना चाहिए। तो he was particularly disliked by those who wanted Hindus to take revenge और who wanted India to become a country for the Hindus just as Pakistan was for Muslims. His steadfast pursuit of Hindu Muslim unity, और जिसकी वजह से हिंदू एक्सट्रीमिस्ट यहाँ पर प्रोवोक हो गए और हिंदू एक्सट्रीमिस्ट ने यहाँ तक कि अटेम्प्ट भी किया था गांधी जी को असासिनेट करने के लिए। गांधी जी का असासिनेशन होता उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यहाँ पर क्रैकडाउन करती है ऑन ऑर्गेनाइजेशंस जो कि कम्युनल हेट्रेड को फैला रहे थे, और इसमें से एक ऑर्गेनाइजेशन आरएसएस, इसको भी यहाँ पर कुछ टाइम के लिए बैन किया गया था। तो ये सेंटेंसेस पिछले पंद्रह सालों से पढ़ाए जा रहे थे क्लास ट्वेल्थ की टेक्स्ट बुक में, लेकिन अभी इसको रिमूव कर दिया गया है। हिस्ट्री से भी यहाँ पर कुछ पोर्शन डिलीट किया गया है। अब ये न्यूज़ क्यों बनी है वो मैंने आपको बता दिया कि जब यहाँ पर एनसीईआरटी ने ऑफिशियल डॉक्यूमेंट रिलीज़ किया था कि ये सारा पोर्शन में रिमूव, रिमूव कर रहे हैं, उसमें ये वाला पोर्शन मेंशन नहीं था जो कि रिमूव किया गया है, लेकिन ऑफिशियल डॉक्यूमेंट में नहीं लिखा हुआ था। लास्ट ईयर एनसीईआरटी ने यहाँ पर डिसाइड किया था कि टेक्स्ट बुक्स को रैशनलाइज किया जाएगा सारे ही सब्जेक्ट्स के लिए, जिसकी वजह से यहाँ पर करिकुलम रिड्यूस हो सके और स्पीडी रिकवरी हो सके।
Rationalisation happened last year and we have not done anything new this time, ये सब बताया जा रहा है कि ऐसा नहीं है। फिर ये बताया गया है कि यहाँ पर जो सोसाइटी की बुक है, सोशियोलॉजी की बुक है टाइटल्ड अंडरस्टैंडिंग सोसाइटी, उसमें से कौन सा पोर्शन डिलीट किया गया, तो जो मैंने आपको पोर्शन बताया गुजरात राइट से रिलेटेड कि क्लास, रिलीजन और एथनिसिटी के बेसिस पर कैसे यहाँ पर डिवीजन होता है और डिवीजन की वजह से यहाँ पर कम्युनल वायलेंस भी होता है और घेटोआइजेशन भी होता है, जैसा कि यहाँ पर गुजरात दंगों के बाद हमें देखने को मिला। तो इस पैराग्राफ को भी यहाँ पर डिलीट कर दिया गया। अब आपको क्या करना है इस न्यूज़ का, तो आपको बेसिकली यहाँ पर वोक नहीं बनना, आपको यहाँ पर गांधी जी के बारे में जानना है। तो एक बार हम देख लेते हैं कि गांधी जी ने क्या-क्या किया। तो सबसे पहले आपको गांधी जी की हैट्रिक याद रखनी है। कौन सी हैट्रिक? चंपारण सत्याग्रह, उसके बाद होता है खेड़ा सत्याग्रह, देन अहमदाबाद। तो 1916 ये चंपारण ट्रैवल करते हैं in Bihar to inspire the peasants to struggle against the oppressive plantation system. 1917 में ये खेड़ा डिस्ट्रिक्ट ऑफ गुजरात में जाते हैं और पीजेंट्स को सपोर्ट करते हैं। तो बेसिकली यहाँ पर सत्याग्रह ऑर्गेनाइज करने की क्यों ज़रूरत पड़ी थी, क्योंकि क्रॉप फेलियर हो गया था, प्लेग एपिडेमिक हो गया था, लेकिन उसके बाद भी जो ब्रिटिशर्स थे ये रेवेन्यू कलेक्शन में रिलैक्सेशन नहीं कर रहे थे, जबकि पीजेंट्स की यहाँ पर डिमांड थी कि रेवेन्यू कलेक्शन में यहाँ पर रिलैक्सेशन होना चाहिए। 1918 में अहमदाबाद जाते हैं to organise a satyagraha movement against cotton mill workers. 1919 में Gandhi ji nation wide satyagraha launch करते हैं against the propose Rowlatt Act. Rowlatt Act क्या बात करता था कि बेसिकली यहाँ पर पॉलिटिकल प्रिजनर्स को डिटेन किया जा सकता है, वो भी 2 सालों के लिए बिना किसी ट्रायल के। तो उसके बाद यहाँ पर जलियांवाला बाग इंसिडेंट हो जाता है, जिसके बाद गांधी जी इस मूवमेंट को कॉल ऑफ कर देते हैं। इसके बाद क्या होता है, इसके बाद नॉन कॉपरेशन मूवमेंट स्टार्ट होता है। तो at the Calcutta session of the Congress in September 1920 Gandhi ji बाकी लीडर्स को यहाँ पर कन्विंस करते हैं कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को स्टार्ट करने की ज़रूरत है और यहाँ पर हिंदू मुस्लिम यूनिटी हो, इसके लिए यहाँ पर खिलाफत का जो इशू है इसको भी इन्वॉल्व करने की ज़रूरत है, जिसकी वजह से मुस्लिम्स भी इस मूवमेंट के साथ जुड़ सकें। तो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में बेसिकली हमें हिंदू मुस्लिम यूनिटी देखने को मिली थी। At the Congress session at Nagpur in December 1920, the non-cooperation program was adopted. February 1922 में महात्मा गांधी डिसाइड करते हैं कि हम नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को विड्रॉ करेंगे। इसका रीज़न क्या था, चौरी चौरा इंसिडेंट हो जाता है, वायलेंस हो जाता है और वायलेंस में गांधी जी नहीं मानते थे और जिसकी वजह से गांधी जी इस मूवमेंट से विड्रॉ कर लेते हैं। फिर उसके बाद क्या होता है, उसके बाद सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लॉन्च होता है। तो कुछ टाइम तक तो यहाँ पर गांधी जी कंस्ट्रक्टिव वर्क में इन्वॉल्व रहते हैं। तो for several years after the non cooperation movement Mahatma Gandhi यहाँ पर फोकस करते हैं अपने सोशल रिफॉर्म वर्क के ऊपर। 1930 में गांधी जी डिसाइड करते हैं कि यहाँ पर सॉल्ट लॉ को ब्रेक करना पड़ेगा। क्यों सॉल्ट लॉ को ब्रेक करना पड़ेगा? क्योंकि यहाँ पर जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी इसकी मोनोपोली हुआ करती थी on the manufacture and sale of Gujarat. उसके बाद यहाँ पर डांडी मार्च होती है और सॉल्ट लॉ को ब्रेक किया जाता है। ये बिगनिंग होती सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की। उसके बाद ये जो इरविन होता है ये डिसाइड करता है कि यहाँ पर गांधी जी के साथ ट्रूस कर लेते हैं और गांधी जी से ये कहते हैं कि आप second round table conference attend तो करके देखो, आपकी जो भी डिमांड्स है इनको हम लेकर सोचते हैं। गांधी जी जब यहाँ पर second round table conference attend करते हैं उसके बाद समझ आ जाता है कि बेसिकली यहाँ पर ब्रिटिशर्स कुछ नहीं करने वाले हैं। In 1931 Gandhi accepted a truce Called off civil disobedience and agreed to attend the second roundtable conference in London as the sole representative of the Indian National Congress. After returning from London, Mahatma Gandhi relaunch करते हैं सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को। For over a year movement continued, लेकिन बाद में ये अपने मोमेंटम को लूज कर देता है। क्विट इंडिया मूवमेंट, तो वर्ल्ड वॉर टू का आउटब्रेक होता है, क्रिप्स मिशन यहाँ पर फेल हो जाता है। A British cabinet minister who went to India in March 1942, और इन्होंने एक ऑफर दिया जो कि ऑफर अनएक्सेप्टेबल था, और उसके बाद यहाँ पर लॉन्च किया जाता है quit India movement. Social work Gandhi ji के कौन से थे, आपको ये बताना है कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने कौन कौन सी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस को अटेंड किया था। नहीं पता है तो आप देख सकते हो, सबको सब कुछ नहीं पता होता है। Social work, he worked for the upliftment of untouchables and gave them a new name Harijan. B R Ambedkar के साथ इन्होंने एक पैक्ट नेगोशिएट किया था, पूना पैक्ट। तो पूना पैक्ट यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। His symbol of self reliance the spinning wheel, जो कि आपने देखा होगा चरखा। He founded the Hindustani Prachar Sabha in 1942 at Wardha in Maharashtra. Aim क्या था ऑर्गेनाइजेशन का? हिंदुस्तानी को प्रमोट करना। हिंदुस्तानी क्या है? एक link language between Hindi and Urdu. तो ये सारे पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए। नेक्स्ट हम चलते हैं आगे। In close touch with Bhutan on security, India on Doklam issue. तो बेसिकली जो भूटान के राजा हैं ये इंडिया आए हुए हैं और इनकी मुलाकात होती है हमारे प्राइम मिनिस्टर के साथ। तो मुलाकात में तो ऐसा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है, बेसिकली यही कहा गया है कि नेशनल इंटरेस्ट को सेफगार्ड करने के लिए जो भी ज़रूरी पड़ा पड़ेगा वो सब कुछ हम करेंगे। अब ये इशू क्या बन रहा है, तो इशू ये बन रहा है कि जो भूटान के प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने कुछ टाइम पहले कुछ ऐसा स्टेटमेंट दे दिया कि जो डोकलाम इशू है इसमें चाइना की भी इक्वल से होनी चाहिए, कि इंडिया की भी से होनी चाहिए, भूटान की भी से होनी चाहिए और चाइना की भी इक्वल से होनी चाहिए। अगर हम यहाँ पर भूटान और चाइना का इशू डिस्कस करें जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है डोकलाम की वजह से, भूटान का जो बॉर्डर है चाइना के साथ ये है 477 किलोमीटर लंबा। चाइना कुछ टेरिटरी भूटान की क्लेम करता है। अब मैंने यहाँ पर मैप तो नहीं अटैच किया, लेकिन मैप आपको खुद देखना है कि नॉर्थ में कौन सी टेरिटरी यहाँ पर कहता है चाइना उसकी है, वेस्ट में कौन सी टेरिटरी है। तो नॉर्थ में पासमलंग एंड जाकरलंग वैलीज, वेस्ट वाला वेस्ट में ही डोकलाम आता है। इसके अलावा 2020 में चाइना ने एक नए क्लेम शुरू कर दिए और वो ये था साक्तेंग सेंचुरी। तो चाइना का ये कहना है जो भूटान की साक्तेंग सेंचुरी है ये भी यहाँ पर चाइना का पार्ट है। तो आपको क्या याद रखना है कि साक्तेंग सेंचुरी कहाँ पर है। Surprisingly there has been no mention of eastern Bhutan, लेकिन अभी यहाँ पर जो चाइना है ये इसकी भी बात करने लग लग गया है साक्तेंग की, कि साक्तेंग भी यहाँ पर जो पार्ट है चाइना का ही पार्ट है। ऑल दो भूटान की कोई भी फॉर्मल डिप्लोमेटिक रिलेशन नहीं है चाइना के साथ, लेकिन उसके बाद भी दोनों कंट्रीज बॉर्डर को लेकर नेगोशिएशन कर रहे हैं। 2021 में भूटान और चाइना ने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया था कि बेसिकली यहाँ पर जो चाइना भूटान बाउंड्री नेगोशिएशन है इसको कैसे आगे बढ़ाया जाए। अगर हम इस एमओयू की बात करें तो ये पब्लिक डोमेन में नहीं है, तो आपको इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाएगी। तो आपको क्या याद रखना है, आपको यहाँ पर पासमलंग जाकरलंग याद रखना है और आपको साक्तेंग याद रखना है, डोकलाम याद रखना है। नेक्स्ट है यहाँ पर seven tourist killed as avalanche hits road from Gangtok to Nathula. इसमें आपको क्या पता होना चाहिए, नाथुला पास कहाँ पर है, बस इतना ही इंपॉर्टेंट है जो कि सिक्किम में है। एक यहाँ पर लेक मेंशन है सोमगो लेक, तो ये कहाँ पर है, तो ये भी सिक्किम में है। अब हम चलते हैं आगे।
Government slams China bid to assign invented names to Arunachal places. तो बेसिकली यहाँ पर चाइना ने क्या किया है, चाइना ने यहाँ पर अरुणाचल की जगहों के नाम निकाले हैं और ये चाइना ने पहली बार नहीं किया, 2017 में भी कर चुका है, उसके बाद एक बार और कर चुका है, फिर एक बार और कर चुका है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर चाइना का ये कहना है कि ये जो पार्ट है जंगनान है, ये सदर्न पार्ट ऑफ तिब्बत है, जो कि चाइना करता रहता है। आपको क्या पढ़ना है, आपको ये पढ़ना है कि ईस्टर्न सेक्टर में हमारे जो चाइना के साथ लाइन है कौन सी लाइन है, वेस्टर्न सेक्टर में यहाँ पर कौन सी लाइन है, बॉर्डर कितना लंबा है, ठीक है, चाइना के साथ हमने कौन से एग्रीमेंट्स कर रखे हैं। Government forms panel to examine stalled real estate projects. अब मुझे नहीं लगता है पैनल बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन एक बार आप नाम देख लो कि इस पैनल को कौन हेड कर रहे हैं। तो इस पैनल को हेड कर रहे हैं अमिताभ कांत, जो कि इंडिया के जी ट्वेंटी शेरपा भी हैं और फॉर्मर सी ई ओ भी हैं नीति आयोग। आपको क्या पता होना चाहिए, आपको यहाँ पर स्वामी फंड पता होना चाहिए, जो कि हमने डिस्कस भी किया था, S W A M I H. अगर आपको नहीं पता है तो आप स्वामी फंड के बारे में पढ़ सकते हो और आपको ये भी बताना है कि ये सेबी के फंड्स की कैटेगरी में कौन सी कैटेगरी में फॉल होता है, ए आई एफ वन है, ए आई एफ टू है या ए आई एफ थ्री है। तो स्वामी फंड ये आपको बताना है। आगे हम चलते हैं, government plans cadre to set board question papers for parity in assessment. तो यहाँ पर परख की बात की गई है। परख क्या है ये आपको पता होना चाहिए, परख को क्यों बनाया गया था वो सब हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है, तो प्रॉब्लम ये है, फॉर एग्जांपल अगर आप सी बी एस ई में हो या अगर आप आई सी एस ई में हो या अगर आप यूपी में हो, तो आपने ये बात देखी होगी कि सी बी एस ई के 95%, आई सी एस ई के 90% और यूपी बोर्ड के 85%। तो ये कहा जाता है ना कि सारे मार्क्स बराबर ही हैं। बेसिकली यहाँ पर यूपी का जो पेपर है यूपी बोर्ड का टफ होता है थोड़ा, और यहाँ पर जो चेकिंग होती है स्ट्रिक्ट होती है, जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि यूपी के अगर यूपी बोर्ड से कोई बच्चा एसोसिएटेड और उसके अगर 85% आए हैं तो वो सी बी एस ई के 95% के बराबर है। तो ये जो डिस्पैरिटी है इसको रिमूव करने के लिए परख यहाँ पर काम कर रहा है। तो क्या किया जाएगा, question papers of board exams को इस तरीके से सेट किया जाएगा कि असेसमेंट में यहाँ पर इक्विवेलेंस हो सके। ऐसा नहीं कि यहाँ पर कोई टीचर लीनियंट तरीके से पेपर चेक कर रहा है, कोई टीचर यहाँ पर स्ट्रिक्ट तरीके से चेक कर रहा है, और दोनों सेम तरीके के आंसर्स लिखे गए हैं, लेकिन एक बच्चे को ज़्यादा मार्क्स मिल रहे हैं, दूसरे बच्चे को कम मार्क्स मिल रहे हैं। तो it happens mostly because some teachers are strict while others are lenient while checking answer sheets and thus award different scores even for answers जिसमें कोई मेजर डिफरेंस नहीं होता है। और एक बॉडी बनाई गई जिसका नाम है परख। परख क्या है, performance assessment review and analysis of knowledge for holistic development. और ये किसके कंट्रोल में है, तो ये आती है एन सी ई आर टी के कंट्रोल में। तो ये एन सी ई आर टी के कंट्रोल में है, ये बात आपको याद रखनी है। An offshoot of the national education policy 2020, परख का मेन रोल क्या है, कंपैरेटिव मेजर्स को स्टैब्लिश करना, जो कि मैंने आपको बताया कि बेसिकली यहाँ पर ये जो डिस्पैरिटी इसको यहाँ पर रिमूव करना और ये जो स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड्स हैं इनके बीच में यहाँ पर कोलैबोरेशन करना। अब परख ये सब काम कर रहा है, इसके लिए परख किससे कंसल्ट कर रहा है, तो एक एजुकेशनल टेस्टिंग सर्विसेज है यूके की, तो UK based non profit educational testing services जो कि यहाँ पर टेस्ट कराती है जी आर ई का, तो इसको यहाँ पर कंसल्टेंट की तरह पिक किया गया है कि ये यहाँ पर परख को ये सब कुछ करने के लिए हेल्प करेगा। तो parity in assessment is among the areas taken up by the newly setup body Parakh, जो कि एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल में है एन सी ई आर टी के। तो परख इंपॉर्टेंट हो जाता है, बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहता है परख। आगे हम चलते हैं, Sabarimala still an elusive dream for Kerala's OBC Dalit priest. तो ये क्या न्यूज़ है, तो बेसिकली न्यूज़ ये है कि अगर हम यहाँ पर बात करें सबरीमाला टेम्पल की, जो कि लॉर्ड अयप्पा का है, तो वहाँ पर जो प्रीस्ट बनते हैं ये सिर्फ यहाँ पर ब्राह्मण्स ही बन सकते हैं, ठीक है। जो ओबीसीज हैं उनको प्रीस्ट नहीं बनने दिया जाता है, जो यहाँ पर दलित हैं उनको प्रीस्ट नहीं बनने दिया जाता है। जबकि ये वर्डिक्ट आ चुका है कि आप कास्ट के बेसिस पर किसी को रिजेक्ट नहीं कर सकते हो अगर उसके पास रिक्विजिट एक्सपीरियंस है। When Dalit priest were appointed in 2017, तो ये कहा गया ये तो बेसिकली यहाँ पर केरला का रहने सा है, लेकिन सच में ऐसा नहीं है, अभी भी यहाँ पर दलित प्रीस्ट को नहीं बनाया जा रहा है प्रीस्ट। तो given the repercussions of attempts, अब यहाँ पर ये बताया गया है कि सबरीमाला टेम्पल का जो इशू था जिसमें विमेन को एंटर नहीं करने दिया जाता था, फिर 2018 में सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट आता है और सुप्रीम कोर्ट ये कहता है कि विमेन के अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो सकता है और विमेन भी इस टेम्पल में जा सकती हैं। तो इसका पॉलिटिक्स के ऊपर बहुत ज़्यादा फर्क पड़ा। तो अगर वापस यहाँ पर वर्डिक्ट आता है और ये कहा जाता है कि जो नॉन ब्राह्मण एप्लीकेशन है इनको भी एक्सेप्ट किया जाए और ये भी चीफ प्रीस्ट बन सके, तो इसका भी इम्पैक्ट पड़ने वाला है on the politics of Kerala. तो given the repercussions of attempts to allow entry of women of all ages into Sabarimala after the 2018 Supreme Court verdict, it remains to be seen how the Kerala government and the TDB will play their cards if the court orders them कि बेसिकली यहाँ पर नॉन ब्राह्मण एप्लीकेंट्स को भी आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा as chief priest at the hill shrine. यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है, आपको सबसे पहले सबरीमाला इशू पता होना चाहिए, ये कहाँ पर लोकेटेड है। तो सबरीमाला टेम्पल इशू कहाँ पर लोकेटेड है, वेस्टर्न घाट्स इन केरला's पठानमिट्ठा डिस्ट्रिक्ट, और ये जो श्राइन है डेडिकेटेड है टू लॉर्ड अयप्पा, और इसको मैनेज कौन करता है, तो टी डी बी, ट्रावनकोर देवासोम बोर्ड, जो कि हमने डिस्कस किया ना टी डी बी। अब सबरीमाला टेम्पल प्रोहिबिट करता है कि जो भी महिलाएं यहाँ पर 10 से 50 वर्ष की हैं ये श्राइन में एंटर नहीं हो सकती हैं। क्यों नहीं एंटर हो सकती हैं, क्योंकि जो लॉर्ड अयप्पा हैं ये ब्रह्मचारी हैं और अगर यंग वुमेन एंटर होंगी तो ये जो आइडल की सेलिब्रेसी है और ऑस्टेरिटी है इसके ऊपर यहाँ पर फ़र्क पड़ेगा। The TDB has said that prohibition on women of menstruating age from entering the temple ये पार्ट है एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस का। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट हो जाता है ERP, ये कौन डिसाइड करेगा कि ये यहाँ पर एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है या नहीं है। तो ये जो यहाँ पर डिसाइड करता है एक्चुअली यहाँ पर कोर्ट डिसाइड करती है, और कोर्ट ने शिरूर मठ केस में ये डॉक्ट्रिन दी थी एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस की। तो बेसिकली ये कहा गया है कि उन्हीं प्रैक्टिसेस को प्रोटेक्ट किया जाएगा जो कि यहाँ पर एसेंशियल है किसी पर्टिकुलर रिलीजन के लिए। अगर कोई प्रैक्टिस यहाँ पर एसेंशियल नहीं है तो इसको प्रोटेक्ट नहीं किया जाएगा। The petitioners have argued that the ban enforced on menstruating women from entering the Sabarimala shrine ये core foundation of the religion नहीं है। तो preventing women's entry to the temple with an irrational and absolute notion of purity, ये बेसिकली जो इक्वालिटी क्लॉज इन कॉन्स्टिट्यूशन में ये इसको यहाँ पर वायलेट करता है। सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट क्या था? सुप्रीम कोर्ट का बेसिकली यही जजमेंट था कि बेसिकली आप यहाँ पर बायोलॉजिकल और फिजियोलॉजिकल फीचर्स के बेसिस पर एक्सक्लूजन नहीं कर सकते हो। It amounted to discrimination based on a biological factor exclusive to gender, और ये वायलेटिव है इक्वालिटी और डिग्निटी ऑफ वुमेन का। Supreme Court also held that Ayyappa devotees एक सेपरेट डिनोमिनेशन नहीं है जस्ट बिकॉज कि वो यहाँ पर लॉर्ड अयप्पा की पूजा करते हैं, ये हिंदू वर्शिप का ही पार्ट है। अब ये जो डॉक्ट्रिन है एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस की, ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट हो जाती है। ये सुप्रीम कोर्ट ने दी थी 1954 में शिरूर मठ केस में। द कोर्ट हेल्ड दैट कि रिलीजन में यहाँ पर उनको ही हम इंक्लूड करेंगे जो कि इंटेग्रल हैं किसी रिलीजन के लिए। फॉर एग्जाम्पल अगर हम यहाँ पर इस्लाम की बात करें तो मुस्लिम्स का नमाज़ पढ़ना, मॉस्क में ही नमाज़ पढ़ना, क्या ये असेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है? तो सुप्रीम कोर्ट का ये कहना था कि मुस्लिम्स का मॉस्क में ही नमाज़ पढ़ना ये असेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस नहीं है। तो essential religious practice test is a contentious doctrine evolved by the court to protect only such religious practices जो कि असेंशियल या इंटेग्रल हैं किसी रिलीजन के लिए। कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पर, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर 1958 केस की बात की गई तो सुप्रीम कोर्ट ने डिसाइड किया था ये था कि कुछ सेक्शंस के जो लोग हैं वो टेम्पल में एंटर नहीं कर सकते हैं, लेकिन कोर्ट ने क्या ये कहा था कि ये गलत है और ये असेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस नहीं है, सारे ही लोग यहाँ पर हिंदूज टेम्पल में एंटर कर सकते हैं। अयोध्या केस में यहाँ पर कोर्ट ने ये कहा था कि प्रेयर ऑफर करना ये तो असेंशियल प्रैक्टिस है इस्लाम की, लेकिन मॉस्क में ही प्रेयर ऑफर करना ये असेंशियल प्रैक्टिस नहीं है इस्लाम की। However some there are many issues associated with the use of essentiality doctrine, क्योंकि प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर जो सुप्रीम कोर्ट है ये थियोक्रेसी के डोमेन में जा रहा है। अब सुप्रीम कोर्ट बेसिकली कभी-कभी यहाँ पर रिलीजियस टेक्स्ट को देखकर डिटरमाइन करता है, कभी फॉलोअर्स क्या फॉलो करते हैं उसको देखकर डिटरमाइन करता है, तो उसके लिए कुछ फिक्स्ड पैरामीटर नहीं है कि कैसे डिसाइड किया जाएगा कि एसेंशियल प्रैक्टिस है या नहीं है। तो it raises a major question what constitutes an essential practice shall be decided by the जजेस या तो मेंबर्स ऑफ द कम्युनिटी। तो ये यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट कहीं ना कहीं एक थियोक्रेसी के डोमेन में एंटर हो रहा है, ये इसका ड्रॉबैक है। There is no fixed parameter कि आप एसेंशियल प्रैक्टिसेस को कैसे डिसाइड करोगे। किसी केसेस में आप यहाँ पर रिलीजियस टेक्स्ट के ऊपर रिलाई कर रहे हो, किसी केस में आप फॉलोअर्स का बिहेवियर देख रहे हो, in yet others based on whether कि ये प्रैक्टिस तब एग्जिस्ट किया करती थी जब रिलीजन ओरिजिनेट हुआ था या तब एग्जिस्ट नहीं किया करती थी। नेक्स्ट हम चलते हैं आगे। यहाँ पर एक प्रोजेक्ट की बात की गई, सुबानसिरी लोअर डैम प्रोजेक्ट कहाँ पर है? तो असम अरुणाचल बॉर्डर में है। लैंडस्लाइड आ गई है तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लैंडस्लाइड आ गई, बस ये पता होना चाहिए। Dividing and ruling the West, तो ये आर्टिकल क्या लिखा गया तो पहले तो हम समरी देख लेते हैं। तो हेडिंग से ही समझ आ रहा है कि यहाँ पर वेस्ट को डिवाइड करके रूल करने की कोशिश की जा रही है। तो ये कौन करना चाह रहा है? तो ये करना चाह रहे हैं रशिया और चाइना। तो रशिया और चाइना यहाँ पर वेस्ट को डिवाइड करके रूल करना चाहते हैं और पोस्ट वेस्ट ऑर्डर को यहाँ पर स्टैब्लिश करना चाहते हैं। तो क्या ये ऐसा कर पाएंगे, क्या ऐसा हो पाएगा, उसके बारे में आर्टिकल लिखा गया जो कि हम देखते हैं। तो अभी यहाँ पर मॉस्को गए हुए थे जो चाइना के प्रेसिडेंट हैं, और मॉस्को में जाके इन्होंने कहा कि हम कुछ ऐसे चेंजेस करने वाले हैं जो कि सेंचुरी में नहीं हुए हैं। तो as they deepen their strategic partnership, Russia and China hope that exploiting the divisions within the West will help them transform the global order. अब वेस्ट में कौन से डिविजन्स कैसे डिवाइड करने की कोशिश कर रहे हैं? तो फॉल्ट लाइंस वेस्ट में रियल हैं, लेकिन इतनी भी रियल नहीं है कि बेसिकली इनके लिए ही फेटल हो जाए कि यहाँ पर आपने यूरोप को अलग कर दिया यूएसए से, इतना करना पॉसिबल नहीं है, ऐसा ऑथर का कहना है। तो शी जिनपिंग ने यहाँ पर बात की है कि हम यहाँ पर once in a century changes कर रहे हैं। Moscow and Beijing are convinced कि अगर ये दोनों मॉस्को और बीजिंग अपने स्ट्रेंथ्स को पूल कर लेते हैं, the former's military nuclear power and vast natural resources and the latter's growing economic weight, तो बेसिकली वेस्ट यहाँ पर डिफेंसिव मोड पर चला जाएगा।
If Moscow's focus is on America's political fractures, Beijing is deploying China's market power. अब बीजिंग बेसिकली यहाँ पर क्या कर रहा है, तो बीजिंग को पता है कि यहाँ पर यूएसए की भी इंटरडिपेंडेंस बहुत ज़्यादा है चाइना के ऊपर। अगर आप देखो तो चाइना बेसिकली यहाँ पर सेकंड लार्जेस्ट इकॉनमी बन चुका है। चाइना को ये भी पता है कि यूरोपियन यूनियन भी चाइना के ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है। तो what about dividing America from Europe, तो अमेरिका को क्या यूरोप से डिवाइड किया जा सकता है। तो Beijing has been hoping that the parade of the European leaders, तो बहुत सारे यूरोपियन लीडर्स क्या कर रहे हैं, ये चाइना में विजिट कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर इमैनुअल मैक्रॉन गए थे। तो this week French president Emmanuel Macron और यहाँ पर जो यूरोपियन कमीशन प्रेसिडेंट है ये भी यहाँ पर चाइना जाने वाले हैं। Sino European engagement circles around two issues. अब दो इशूज़ क्या हैं, अब ये जो यूरोप वाले जा रहे हैं ये ऐसा नहीं कि चाइना को सपोर्ट करने जा रहे हैं, ये बेसिकली यहाँ पर चाइना का सपोर्ट चाहते हैं कि चाइना यहाँ पर रशिया के अगेंस्ट जाए। तो Europe wants Xi to put pressure on Putin to end the war in Ukraine. Beijing क्या सोच रहा है, बीजिंग ये सोच रहा है कि यूरोप वाले यहाँ पर आएंगे तो जो यहाँ पर यूएसए की पॉलिसी है एंटी अमेरिकन पॉलिसीज, इसको यहाँ पर कम करने की कोशिश की जाएगी। तो दोनों ही बेसिकली अपना मतलब देख रहे हैं। यूरोप ये सोच रहा है कि यहाँ पर चाइना को किसी तरीके से मनाया जाए और चाइना यहाँ पर अगेंस्ट मॉस्को कुछ कहे, और यहाँ पर जो चाइना वो ये सोच रहा है कि यूरोप को यहाँ पर किसी तरीके से वो किया जाए और यहाँ पर जो यूरोप अमेरिका करता है तो अमेरिका की बातें थोड़ा कम करे और चाइना के ऊपर थोड़ा ज़्यादा डिपेंडेंट हो जाए। तो दोनों ही अपने बारे में सोच रहे हैं। Last week in a major speech, जो यहाँ पर यूरोपियन कमीशन के प्रेसिडेंट हैं, इनका बेसिकली ये कहना है कि हम चाइना के साथ डीकपल करना चाहते हैं। डीकपल कौन से केसेस में, जहाँ पर रिस्क है, जहाँ पर रिस्क नहीं है वहाँ पर डीकपल नहीं करना चाहते हैं। तो बेसिकली ये भी चाहते हैं कि चाइना के साथ ये इंगेज रहें, लेकिन जहाँ पर रिस्क है वहाँ पर ये डी रिस्किंग करें। तो last week Europe does not want to decouple from China because of the massive economic relationship, but at the same time इनका ये कहना है कि जो यूरोप है ये अपने कमर्शियल टाइज को डी रिस्क करे चाइना के साथ, ठीक है। तो इंगेजमेंट सबको करना है, सबको बेसिकली अपना फ़ायदा देखना है। नेक्स्ट है यहाँ पर the power of love and care. तो यहाँ पर एच आई वी की बात की गई है, एच आई वी एड्स की बात की गई है कि यहाँ पर स्टिग्मा बहुत ज़्यादा एसोसिएटेड है। I set up the NAS foundation. तो अगर आपको नास फाउंडेशन पता हो तो जो सेक्शन 377 का इशू था वो यहाँ पर नास फाउंडेशन ने ही उठाया था और नास फाउंडेशन ही दिल्ली हाई कोर्ट गया था, जिसके बाद यहाँ पर वर्डिक्ट आता है और जो होमोसेक्सुअलिटी होती है उसको यहाँ पर डीक्रिमिनलाइज किया जाता है। तो फंडामेंटल चैलेंज क्या था बेसिकली यहाँ पर ये जो एच आई वी एड्स के पेशेंट होते हैं इनको केयर नहीं मिल पाती है। पहला इशू क्या है, स्टिग्मा एसोसिएटेड है। दूसरी बात, कन्वर्जन थेरेपी की जाती है। हिज फैमिली, यहाँ पर किसी पर्सन की फैमिली की बात की गई है कि एक मेजर हॉस्पिटल में एडमिट कर दिया गया, वहाँ पर कन्वर्जन थेरेपी की जा रही है। कन्वर्जन थेरेपी क्या होता है, जो होमोसेक्सुअल लोग होते हैं उनको हेटेरोसेक्सुअल में कन्वर्ट किया जाता है। अब इसका कोई साइंटिफिक बेसिस नहीं है, बेसिकली यहाँ पर एक्सॉर्सिज्म वगैरह भी किया जाता है, जो कि आपने देखा होगा कंज्यूरिंग मूवी में कि in the name of the Jesus and all यहाँ पर आत्मा निकाली जाती है, तो वो सब भी किया जाता है कन्वर्जन थेरेपी में, लेकिन ये कुछ भी यहाँ पर साइंटिफिक नहीं है। तो medical professionals administered shock treatment to him. तो जब इन्होंने एन एच आर सी को अपोज किया, एन एच आर सी को इन्होंने अप्रोच किया, तो एन एच आर सी ने बेसिकली इनके रिक्वेस्ट को टर्न डाउन कर दिया, क्योंकि उस समय होमोसेक्सुअलिटी एक क्रिमिनल एक्ट हुआ करता था, ठीक है। फिर उसके बाद ये जाते हैं दिल्ली हाई कोर्ट में, सेक्शन 377 को यहाँ पर चैलेंज किया जाता है और उसके बाद दिल्ली हाई कोर्ट का वर्डिक्ट आता है।
और ये जो सेक्शन 377 होता है इसको यहाँ पर डीक्रिमिनलाइज कर दिया जाता है। The Delhi High Court held that treating consensual homosexual sex between adults as a criminal act ये वायलेट करता है fundamental rights guaranteed by the constitution. उसके बाद यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट आता है 2018 में। आज अगर हम गवर्नमेंट की बात करें तो गवर्नमेंट भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रोएक्टिव हो चुकी है एच आई वी एड्स सेंसिटाइजेशन में, और जो हमारा नेशनल एड्स प्रोग्राम है ये बेसिकली एक उसको लेकर ही एक कदम है। तो ये सब यहाँ पर बताया गया है। नेक्स्ट क्या है, मेजरमेंट प्रॉब्लम, ये हम नहीं डिस्कस करेंगे। बेसिकली कल अगर आपको याद हो तो कल हमने एक न्यूज़ डिस्कस की थी फर्स्ट पेज पर कि एक पेपर रिलीज़ किया गया जिसमें ये बताया गया कि कोविड के बाद यहाँ पर जो पॉवर्टी है ये कम हो गई है और इनइक्वालिटी भी यहाँ पर कम हो गई। लेकिन ये जो स्टेटमेंट है ये काउंटर इंट्यूटिव है कि पॉवर्टी कम हो गई है, इनइक्वालिटी कम हो गई है कोविड के बाद, लेकिन जो डेटा सेट यूज़ किया गया था, एक्चुअली ये जो डेटा सेट यूज़ किया गया था ये प्रॉक्सी डेटा सेट था। तो यही बताया गया कि ये आप प्रॉक्सी डेटा सेट यूज़ करके आप डेटा निकालो और आप ये बता रहे हो कि पॉवर्टी यहाँ पर कम होगी, ऐसा कुछ नहीं है। ये क्या है, साइकिल ऑफ इम्प्यूनिटी। तो मेरठ में किलिंग्स हो गई थी। अब ये जो किलिंग्स हुई थी, जिन लोगों को अरेस्ट किया गया था उनको यहाँ पर बरी कर दिया गया, उसको लेकर यहाँ पर आर्टिकल लिखा गया है कि किस तरीके से यहाँ पर जो जस्टिस है इसको हम लगातार फेल कर रहे हैं for victims of communal violence. Explain page पर भी आया है, वहाँ पर भी हम डिस्कस नहीं करेंगे। Securing sum at great cost, ये आर्टिकल हम डिस्कस कर लेते हैं, वैसे हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ पर ओपीएस एनपीएस की बात की गई है। तो बहुत सारे स्टेट्स जो हैं ये ओपीएस के ऊपर शिफ्ट कर रहे हैं। क्यों शिफ्ट कर रहे हैं? लोगों को यहाँ पर लुभाने के लिए कि लोग उनको वोट दें। ओपीएस क्या था? तो ओपीएस बेसिकली ये था कि जो भी आपकी लास्ट ड्रॉन सैलरी है, आप यहाँ पर गवर्नमेंट सर्वेंट हो और आपकी एक लाख रुपए सैलरी है, तो आपको पचास हज़ार रुपये पेंशन की तरह मिलेगा। आपको ज़िंदगी भर कुछ कॉन्ट्रीब्यूट करने की ज़रूरत नहीं थी, बस आप रिटायर हुए और आपको यहाँ पर जो भी आपकी सैलरी थी उसका फिफ्टी परसेंट पेंशन की तरह मिलने लग गया। लेकिन अब इस सिस्टम को लंबे समय तक सस्टेन करना बहुत मुश्किल था। फॉर एग्जाम्पल पहले यहाँ पर साठ साल में इंसान रिटायर हो रहा है, सत्तर साल वो जी रहा है, तो दस साल तक उसको पेंशन देनी है। अब वही इंसान यहाँ पर अस्सी साल तक जीने लग जाए तो बीस साल तक उसको पेंशन देनी है। तो सरकार इतना पैसा अगर इधर ही लगाएगी तो डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर कहाँ कर पाएगी? वो तो फिर पेंशन में ही पैसा जा रहा है, सारा पैसा पैसा यहाँ पर नॉन डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर में ही जा रहा है। तो डिसाइड किया गया कि हमें एक कॉन्ट्रीब्यूटरी पेंशन स्कीम की तरफ मूव करने की ज़रूरत है। तो उसके बाद लेकर आया जाता है एनपीएस। एनपीएस में क्या होता है? एनपीएस में बेसिकली यहाँ पर सरकार कुछ कंट्रीब्यूट करती है और एम्प्लॉय भी उतना ही कंट्रीब्यूशन करता है। तो दस परसेंट यहाँ पर एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन करता है, सेंट्रल गवर्नमेंट का मैं आपको बता रही हूँ। तो सेंट्रल गवर्नमेंट में यहाँ पर दस परसेंट जो है वो यहाँ पर एम्प्लॉय करता है और सरकार यहाँ पर चौदह परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन करती है। फिर ये जो दस और चौदह परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन है ये शेयर्स में इन्वेस्ट किया जाता है, जी सेक्स में इन्वेस्ट किया जाता है, बॉन्ड्स में इन्वेस्ट किया जाता है। और शेयर्स, जी सेक्स, बॉन्ड्स जैसा भी परफॉर्म करते हैं उसके बेसिस पर यहाँ पर पेंशन मिलती है। अब प्रॉब्लम ये है कि हो सकता है कि यहाँ पर जहाँ पर इन्वेस्ट किया गया हो उन बॉन्ड्स ने, उन शेयर्स ने, उस पोर्टफोलियो ने अच्छा परफॉर्म नहीं किया हो और हो सकता है कि उसको फिफ्टी परसेंट सैलरी ना मिलकर फिफ्टी परसेंट जो उसकी सैलरी है उसकी पेंशन ना मिलकर उसको ट्वेंटी परसेंट ही मिले, थर्टी परसेंट ही मिले। तो अनसर्टेनिटी बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से यहाँ पर गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ ये डिमांड करते हैं कि हमें तो यहाँ पर ओपीएस में वापस जाना है, लेकिन ओपीएस में वापस जाना पॉसिबल नहीं हो पाएगा, ये हम डिस्कस कर चुके हैं।
इसमें हमने एक स्कीम डिस्कस की थी जो कि आंध्रा की थी। अगर आपको पता है तो आप बता सकते हो, नहीं पता है तो आप पढ़ सकते हो। तो one of the most far sighted reforms जो कि इंडिया में लिए गए, ये था पेंशन रिफॉर्म जो कि इंडिया गवर्नमेंट ने लिया था दो हज़ार तीन चार में। तो की फीचर एनपीएस का क्या है? तो वही है कि कॉन्ट्रीब्यूटरी पेंशन सिस्टम है। यहाँ पर सरकार कंट्रीब्यूशन करती है, एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन करता है, उसके बाद इन्वेस्ट किया जाता है शेयर्स, बॉन्ड्स, जी सेक्स में। अंडर द ओपीएस जो पब्लिक एम्प्लॉयज है उनको कुछ भी कंट्रीब्यूट करने की जरूरत नहीं पड़ती थी, बेसिकली ना कुछ कंट्रीब्यूशन करने की जरूरत पड़ती थी, और यहाँ पर पेंशन भी मिलती थी, वो भी फिक्स पेंशन, कोई टेंशन नहीं कि कहाँ पर इन्वेस्ट हो गया, कहीं पैसा कम ना आए, कोई टेंशन नहीं, फिफ्टी परसेंट मिलेगा ही मिलेगा। अगर एक लाख रुपए सैलरी है तो पचास हज़ार रुपये इनको पेंशन मिलती थी। अब प्रॉब्लम, एक और प्रॉब्लम ये है कि अगर हम बात करें गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ की तो ये पाँच छः परसेंट है। पाँच छः परसेंट के लिए यहाँ पर सरकार इतनी ज़्यादा पेंशन कैसे दे सकती है? अगर हम यहाँ पर अस्सी परसेंट लोगों की बात करें तो अस्सी परसेंट लोग तो इनफॉर्मल सेक्टर में हैं, और जो इनफॉर्मल सेक्टर में लोग हैं इनके पास कोई जॉब सिक्योरिटी नहीं है, कोई इनके पास ओल्ड एज फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं है। पाँच ही परसेंट के लिए बेसिकली यहाँ पर सरकार इतना सारा पैसा खर्च करी है, जिसकी वजह से तो इनइक्वालिटी और ज़्यादा क्रिएट ही होगी। तो रिसेंट टाइम्स में हमने क्या देखा है कि कुछ स्टेट्स क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, ये यहाँ पर ओपीएस की तरफ मूव करने की कोशिश कर रहे हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर ऑथर ने एक पॉइंट उठाया। पॉइंट ये है कि अगर स्टेट्स यहाँ पर ओपीएस की तरफ मूव करेंगे, इसका मतलब ये है कि जो पेंशन का बर्डन है इंक्रीज हो जाएगा। पेंशन का बर्डन इंक्रीज हो जाएगा तो पेंशन एक नॉन डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर है। डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर क्या होता है? जब कुछ बन रहा हो, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर आपने स्कूल बनाया, आपने यहाँ पर हेल्थ को सेक्टर बनाया, आपने यहाँ पर हॉस्पिटल बनाया, तो ये डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर है। आपने यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया, तो ये सब कुछ डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर है। नॉन डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर क्या हुआ? जैसे कि आप यहाँ पर लोगों की पेंशन दे रहे हो, आपने पहले यहाँ पर लोन लिया था, उसका आप इंटरेस्ट रेट दे रहे हो, तो ये सब कुछ नॉन डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर हुआ। बेसिकली आप कुछ डेवलप थोड़ी कर रहे हो, आप तो अपनी लाइबिलिटीज़ को ही कम करने की कोशिश कर रहे हो। तो from nineteen ninety ninety one to two thousand four five all states witnessed a dramatic decline in the development to non development expenditure. और इसका रीज़न क्या था? इसका रीज़न यही था, एनपीएस की तरफ शिफ्ट हुए थे। लेकिन अभी यहाँ पर जो स्टेट्स हैं वापस ओपीएस की तरफ शिफ्ट होने की बात करें, जो कि कहीं ना कहीं गलत है और ये एक बैड इकोनॉमिक्स है, ऐसा यहाँ पर ऑथर का कहना है। दूसरी बात, अगर आप पेंशन के ऊपर इतना ज़्यादा पैसा खर्च कर दोगे तो आपके पास यहाँ पर डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर के लिए पैसा नहीं बचेगा। और पैसा रेस करने का दो ही तरीका हो सकता है। पहला ये, या तो आपका रेवेन्यू इंक्रीज हो, दूसरी बात या तो आपको बोरोइंग करनी पड़ेगी। तो two avenues were available to finance the increased non development expenditure related to pension. पहला ये कि आप टैक्सेस को इंक्रीज करो, दूसरी बात या तो आप बोरोइंग करो। अगर हम ग्लोबली देखें तो पॉपुलेशन एज हो रही है। फ्रांस की हमने बात की थी, फ्रांस में यहाँ पर जो रिटायरमेंट एज है इसको 62 से 64 करने की बात की जा रही थी, जिसकी वजह से यहाँ पर लोग बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट भी कर रहे थे। अब ये करने की क्यों ज़रूरत है? तो बेसिकली यहाँ पर जो सिस्टम है उसको स्टेबल रखने के लिए करने की ज़रूरत है, क्योंकि लोग अगर पहले सत्तर साल जी रहे थे तो लोग अभी अस्सी साल जी रहे हैं, आने वाले समय में ये लोग पिचासी साल जिएंगे। तो Indian government in two thousand three four had the political will and far sightedness कि हमें पेंशन रिफॉर्म्स को करने की ज़रूरत है, और पेंशन रिफॉर्म्स को किया भी गया। अब इससे जो पैसा बचा होगा ये बेसिकली यहाँ पर दूसरे सेक्टर्स में जाएगा और ये उन लोगों तक पहुँच पाएगा जिनको कि यहाँ पर ज़रूरत है, फॉर एग्जाम्पल पुअर, वल्नरेबल। तो ऑथर का यही कहना था कि अगर आप इन गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को ही पेंशन देते रहे तो इसका मतलब ये है कि कुछ लोग जो कि प्रिविलेज्ड हैं, जिन्होंने ज़िंदगी भर उस प्रिविलेज का फ़ायदा उठाया और उसके बाद भी उनको ही प्रिविलेज मिल रही है, और जो पुअर लोग हैं, जो वल्नरेबल लोग हैं, ये कहीं पीछे छूट जाएंगे।
फिर ये बताया गया हिमाचल प्रदेश, पंजाब, जो कि यहाँ पर ओपीएस की तरफ मूव कर रहे हैं, इनकी तो कंडीशन और भी ज़्यादा ख़राब है। तो in states like Himachal Pradesh and Punjab pensions as percentage of development spending already account for a whopping 37% and 31%। तो आप देख सकते हो कि इनका कितना सारा पैसा कहाँ जा रहा है। फिर नेक्स्ट यहाँ पर क्या है, हाउस ऑफ एब्सेंसेस। तो यहाँ पर ये बात की गई है कि पार्लियामेंट का यहाँ पर जो सेशन है लगातार एडजॉर्न हुआ, इसका क्या रीज़न है? तो ऑपोजिशन का बेसिकली ये कहना था कि अडानी इशू जो है, अडानी हिंडनबर्ग इशू, इसको लेकर यहाँ पर आप जेपीसी बनाओ। और यहाँ पर गवर्नमेंट का ये कहना था कि राहुल गांधी जी यहाँ पर माफ़ी मांगे। कैम्ब्रिज में इन्होंने ऐसा बोल दिया कि यहाँ पर जो फॉरेनर्स हैं, जो यहाँ पर फॉरेन कंट्रीज़ हैं, इनको इंडिया की डेमोक्रेसी में कुछ भी ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको क्या याद रखने की ज़रूरत है। हमने जो representation of peoples act discuss किया था, आपको ये याद रखने की ज़रूरत है। और बाकी यही बताया गया कि पार्लियामेंट यहाँ पर टेम्पल की तरह है और अगर ऐसे ही सेशंस एडजॉर्न होते रहे तो उसका मतलब ये है कि हमारी आवाज़ कौन सुनेगा, हमने यहाँ पर किन लोगों के लिए वोट किया है, जो सरकार है ये अकाउंटेबल नहीं हो पाएगी। तो for the last several weeks parliament has followed a rather familiar routine. Both houses को यहाँ पर एडजॉर्न किया गया within minutes. Even the union budget को यहाँ पर पास कर दिया गया बिना किसी डिस्कशन के। हमने डिस्कस किया था ना, गिलेटिन बेसिकली यहाँ पर किया गया था। ऑल फोकस यहाँ पर क्या था, गवर्नमेंट की डिमांड थी कि राहुल गांधी यहाँ पर माफी मांगे, ऑपोजिशन की डिमांड थी कि यहाँ पर ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी बनाई जाए अडानी इशू को लेकर। फिर ये बताया गया कि नेहरू जी यहाँ पर पार्लियामेंट को कितना बड़ा मानते थे, पार्लियामेंट को मंदिर की तरह मानते थे, parliament was Nehru's sacred temple और उनकी प्रेजेंस की वजह से एटमॉस्फेयर यहाँ पर चार्ज हो जाता था। ये सारी बातें यहाँ पर की गई हैं। तो अगर पार्लियामेंट यहाँ पर फंक्शन नहीं करेगी तो हम आप जैसे लोगों को इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाएगी, इलेक्टेड गवर्नमेंट जो है ये अकाउंटेबल नहीं हो पाएगी। When democratically elected government are no longer accountable in parliament, तो सिटीजन्स को नहीं पता होता कि बेसिकली उन्होंने वोट किस लिए किया। Old policy for a new trade. तो अगर हम बात करें फॉरेन ट्रेड पॉलिसी की तो इसको हम डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। बेसिकली यहाँ पर हमने एमनेस्टी स्कीम के बारे में भी डिस्कस किया था, तो अगर आपको एमनेस्टी स्कीम पता है तो आप बता सकते हो। अब ऑथर ने बेसिकली कुछ ऐसे ड्रॉबैक्स बताए पॉलिसी के, और ड्रॉबैक तो ये बताए मोस्टली कि ये जो फॉरेन ट्रेड पॉलिसी है ये फैसिलिटेशन के ऊपर फोकस करनी चाहिए, ना कि रेगुलेशन के ऊपर। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है एम ई आई एस स्कीम। तो एम ई आई एस स्कीम को हमने यहाँ पर बंद कर दिया था। क्यों बंद कर दिया था? क्योंकि ये डब्ल्यू टी ओ कंप्लाइंट नहीं थी। हम एक्सपोर्ट सब्सिडीज़ दे रहे थे और एक्सपोर्ट सब्सिडीज़ देना डब्ल्यू टी ओ में अलाउड नहीं है। उसके बाद हम एक नई स्कीम लेकर आए जिसका नाम है रोड टैप। अब रोड टैप क्या डब्ल्यू टी ओ कंप्लाइंट है या नहीं है, तो इसका चेक तो हुआ नहीं है कि डब्ल्यू टी ओ कंप्लाइंट है या नहीं है, लेकिन हाँ अभी तो हम यही मानेंगे कि डब्ल्यू टी ओ कंप्लाइंट है। तो export promotion schemes were reject after a W T O dispute. Settlement panel ने रूल किया था कि जो यहाँ पर हमारी एक्सपोर्ट सब्सिडी की स्कीम है M E I S merchandise exports from India scheme, ये डब्ल्यू टी ओ के रूल्स को वायलेट करती है, जिसकी वजह से हमें इस स्कीम को बंद करना पड़ा था। और हम एक और स्कीम लेकर आए थे जिसका नाम था road tap scheme. Road tap scheme में क्या होता है, तो जो भी यहाँ पर टैक्सेस और ड्यूटीज़ दिए जाते हैं ये वापस मिल जाता है। इसका नाम है रेमिशन ऑफ ड्यूटीज़ और taxes on export products scheme. तो जो भी यहाँ पर ड्यूटीज़ और टैक्सेस दिए जाते हैं उनका यहाँ पर रेमिशन हो जाता है। तो अभी हमारे पास रोड टैप स्कीम है। एक पॉइंट और है, ये जो फॉरेन ट्रेड पॉलिसी लेकर आई गई है इसका कोई सनसेट पीरियड नहीं है, मतलब इसको बस ये ट्वीक करते रहेंगे। इससे पहले वाली जो थी वो 2015 से लेकर 2020 तक थी, बाद में यहाँ पर बीच में तो कोई आई नहीं, अभी 2023 में लेकर आए हैं, लेकिन इसका कोई ऐसे एंडिंग पीरियड ही नहीं है, ये सनसेट वाला नहीं है, ये चलता रहेगा। जब भी गवर्नमेंट को लगता है कि रिक्वायर्ड चेंजेस करने की ज़रूरत है तो गवर्नमेंट यहाँ पर रिक्वायर्ड चेंजेस कर देगी। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर एफटीपी में है ई कॉमर्स को लेकर। अब ई कॉमर्स की अगर हम बात करें तो ऑथर का ये कहना है कि ई कॉमर्स को लेकर डब्ल्यूटीओ में जो नेगोशिएशंस हो रहे हैं तो डब्ल्यूटीओ के कंट्रीज यहाँ पर बात करते रहे हैं कि डेटा पोर्टेबिलिटी होनी चाहिए, लेकिन इंडिया अभी डेटा पोर्टेबिलिटी के अगेंस्ट है। तो अगर हमने यहाँ पर ई कॉमर्स को इंक्लूड किया है अपनी फॉरेन ट्रेड पॉलिसी में, तो क्या अभी हम डेटा पोर्टेबिलिटी को लेकर अलाउ कर देंगे, नहीं करेंगे? तो ये सब बातें की गई हैं जो कि इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट है फिनलैंड ज्वाइंस नेटो। तो नेटो इंपॉर्टेंट हो जाता है, इकतीस मेंबर्स हैं, याद कर लेना, इकतीस मेंबर ज़्यादा नहीं होते हैं, अगर आप निमोनिक बनाओगे तो याद हो जाएंगे, ठीक है। तो अभी तक तीस मेंबर्स थे, अभी ये फिनलैंड जुड़, जुड़ चुका है तो अभी हो गए इकतीस मेंबर्स। फिनलैंड जुड़ गया तो स्वीडन क्यों नहीं जुड़ा, ये यहाँ पर आर्टिकल है कि स्वीडन को यहाँ पर टर्की ने अप्रूवल क्यों नहीं दिया। अब टर्की ने क्यों नहीं अप्रूवल दिया उसका हम रीज़न डिस्कस कर चुके हैं। बेसिकली उसका रीज़न है कुर्द, जो यहाँ पर कुर्ड्स हैं ये एक कुर्दिस्तान कंट्री की डिमांड करते हैं और जिसमें टर्की का भी कुछ एरिया आता है, तो टर्की इनको कंसिडर करता है कि ये लोग हैं टेररिस्ट। लेकिन जो स्वीडन है ये इन लोगों को सेफ हेवन प्रोवाइड करता है और टर्की कहता है कि इनका एक्सट्रेडिशन करो, तो स्वीडन इनका एक्सट्रेडिशन करता ही नहीं है, और जिसकी वजह से यहाँ पर टर्की ने ये कहा कि अभी तो हम स्वीडन के लिए रेटिफिकेशन नहीं देंगे। अगर यहाँ पर स्वीडन इनकी डिमांड्स मान लेता है कि इन लोगों का, इन लोगों को आप सेफ हेवन नहीं प्रोवाइड करोगे, अगर हम कहेंगे इनका एक्सट्रेडिशन करो तो आप इनका एक्सट्रेडिशन करोगे, तभी हम आपको रेटिफिकेशन देंगे, वरना हम आपको रेटिफिकेशन नहीं देंगे। तो सबसे पहले तो यहाँ पर नेटो के बारे में जाना जरूरी है। नेटो एक मिलिट्री अलायंस है जिसको कि स्टैब्लिश किया गया था नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी के द्वारा, जिसको कि वॉशिंगटन ट्रीटी भी कहते हैं, नाइनटीन फोर्टी नाइन में। कलेक्टिव सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के लिए बनाया गया था against the Soviet Union. Soviet Union का यहाँ पर व्हाट्सअप एक्ट था। कुछ टाइम पहले हमने न्यू व्हाट्सअप एक्ट डिस्कस किया था, ब्यूकारेस्ट नाइन डिस्कस किया था, लबलिन ट्रायंगल डिस्कस किया था, ये सब पता हो तो बता देना। और एक और चीज़ डिस्कस की थी, थ्री सीज इनिशिएटिव। करंटली तीस मेंबर्स, अभी एक और ऐड हो चुका है जिसका नाम है फिनलैंड। ओरिजिनल मेंबर्स कौन से यहाँ पर मेंशन है, याद तो आपको करने पड़ेंगे। हेडक्वार्टर्स ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। Russia's invasion of Ukraine in February last year convinced कि स्वीडन और फिनलैंड को लगा कि हमें भी यहाँ पर नेटो को ज्वाइन करना पड़ेगा, और जिसकी वजह से इन्होंने डिसाइड किया कि ये यहाँ पर नेटो को ज्वाइन करेंगे। लेकिन टर्की ने यहाँ पर स्वीडन के लिए तो रेटिफिकेशन नहीं दिया, लेकिन फिनलैंड के लिए दे दिया है। फिनलैंड यहाँ पर बन चुका है मेंबर। तो टर्की सेज, ये जो स्टॉकहोम है, स्टॉकहोम कौन? स्वीडन, कि स्वीडन यहाँ पर हार्बर करता है members of what it considers terrorist group, a charge Sweden denies. अब ये कौन टेररिस्ट ग्रुप है? तो बेसिकली यहाँ पर कुर्द लड़ाकों की बात की गई है जो यहाँ पर डिमांड करते हैं सेपरेट कुर्दिस्तान की। आपको परेशान नहीं होना, इसको हम आगे डिस्कस करेंगे। बेसिकली यहाँ पर जब इराक का इशू आएगा तब भी हमें यहाँ पर कुर्द के बारे में डिस्कस करना है। नेक्स्ट यहाँ पर द मेरठ किलिंग्स ऑफ नाइनटीन एटी सेवन, तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, मेरठ किलिंग्स क्या हुआ था।
At Delhi and UP riots trouble for Congress, ये भी हम नहीं डिस्कस करेंगे। With successful test ISRO closer to an Indian reusable launch vehicle. तो रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल के बारे में हमने यहाँ पर डिस्कस किया था कि इसरो एंड डीआरडीओ ने मिलकर एक रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल बनाया है। तो रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल की क्यों ज़रूरत है? तो फॉर एग्जांपल यहाँ पर जो बूस्टर्स का काम होता है वो एक स्टेज के बाद तो खत्म हो जाता है, फिर ये आके ओशन में गिर जाते हैं। तो अगर हमारे पास रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल होगा, इसका मतलब ये है कि हम 80% तक कॉस्ट को कट कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पर स्पेस एक्स की बात करें, इलॉन मस्क की जो कंपनी है, तो जो स्पेस एक्स का रॉकेट है फाल्कन, ये यहाँ पर रीयूजेबल है, पर पूरी तरीके से रीयूजेबल नहीं है। पूरी तरीके से रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल बनाया जा रहा है स्पेस एक्स के द्वारा, जिसका नाम है Starship. Starship. On Sunday ISRO and its partner demonstrated a precise landing experiment for a reusable launch vehicle. कहाँ पर किया? ये इंपॉर्टेंट नहीं, कर्नाटका में किया। तो सबसे पहले चीनूक हेलीकॉप्टर ने इसको ऊपर छोड़ा, उसके बाद इसने लैंडिंग की, आप देख सकते हो ये इसकी फोटो है। ये बताना आप चीनूक हेलीकॉप्टर हमारा है या तो हमने किसी से लिया हुआ है। फिर एडवांटेजेस क्या हैं आर एल वीज़ के? तो high cost are a major deterrent to space exploration, लेकिन अगर रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल होगा तो 80% तक यहाँ पर कॉस्ट को कम किया जा सकता है। डोनाल्ड ट्रंप अरेस्टेड, ये इंपॉर्टेंट नहीं है डोनाल्ड ट्रंप को क्यों अरेस्ट किया गया। तो बेसिकली इनका एक अफेयर था और इनके अफेयर के बारे में किसी को पता ना चले तो उन्होंने पैसा उसको प्रोवाइड कर दिया था उस लड़की को कि आपको कुछ नहीं बोलना, ये सब इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन अब ये इलीगल भी नहीं है ये करना। तो उसके बाद भी इनको क्यों अरेस्ट किया गया है? क्योंकि इन्होंने जो इलेक्शन कैंपेन का पैसा, उस पैसे को यूज़ किया गया, जो कि कहीं ना कहीं गलत है। फिनलैंड ज्वाइंस नेटो, रशिया ने वार्निंग इशू की कि आपने यहाँ पर नेटो को क्यों ज्वाइन कर लिया, जो कि रशिया करेगा ही of course. Deal reached to start Iraq oil export, तो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे कुर्द के बारे में। एच एन एस्टिमेटेड, अब ये जो कुर्द की जनसंख्या है कितनी है, तो 25 मिलियन से लेकर 35 मिलियन पॉपुलेशन है। स्टेटलेस एथनिक ग्रुप है, तो बेसिकली ये किसी भी स्टेट के साथ खुद को एसोसिएट नहीं करते। इनका डिमांड ये है कि हम एक नया स्टेट बनाएंगे, एक नया कंट्री बनाएंगे जिसका नाम होगा Kurdistan. The majority among the Kurdish people today are Sunni Muslim, लेकिन बाकी दूसरे फेथ्स को भी मानते हैं कुछ लोग, फॉर एग्जाम्पल सूफिज्म या बाकी मिस्टिकल प्रैक्टिसेस। ये कहाँ पर रहते हैं? तो सदर्न एंड ईस्टर्न टर्की में, नदर्न इराक में, नॉर्थ ईस्टर्न सीरिया में, नॉर्थ वेस्टर्न ईरान में और अर्मीनिया के कुछ पार्ट में। तो बेसिकली इनका ये कहना है कि ये एरिया हमें दे दो और हम अपना कंट्री बना लेंगे Kurdistan. Small communities live in Georgia, Kazakhstan, Lebanon, eastern Iran as well. Iranian Kurd, तो बेसिकली अगर आप देखो तो कहीं पर भी इनकी कोई गवर्नमेंट नहीं है, लेकिन इराक में इनकी एक गवर्नमेंट है। तो Kurd have never achieved nation state status except in Iraq, जहां पर इनकी एक रीजनल गवर्नमेंट है जो कि है इराक के Kurdistan. Kurdistan is made up of 5 different regions, तो टर्की हो गया, सीरिया हो गया, इराक हो गया, ईरान हो गया, आर्मेनिया हो गया। तो कैसे याद रखना है? Turkey, Syria, Iraq, Iran, Armenia. Minority Kurd जो कि सुन्नी मुस्लिम्स हैं, ये ईरान जो कि शिया डोमिनेटेड कंट्री है वहाँ पर रहते हैं और जिस लैंग्वेज बोलते हैं वो फारसी है, जो कि इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको ये पता होना चाहिए कि रहते कहाँ पर है, उनकी डिमांड क्या है। ताइवान डिफाइज चाइना प्रेशर, तो ये आपको पता है चाइना का ये कहना है कि ताइवान हमारा पार्ट है, तो ताइवान यहाँ पर किसी भी कंट्री के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस को स्टैब्लिश नहीं कर सकता है। अगर हम ताइवान की बात करें तो बहुत कम ही कंट्रीज हैं जिनके साथ यहाँ पर ताइवान के डिप्लोमेटिक रिलेशन है। कुछ टाइम पहले हमने होंडुरास के बारे में डिस्कस किया था कि होंडुरास के साथ यहाँ पर चाइना ने अपने रिलेशन को स्टैब्लिश कर लिया, जिसकी वजह से यहाँ पर होंडुरास के रिलेशन जो हैं ताइवान के साथ खत्म हो गए। तो मैंने आपको वहाँ पर बोला था कि आपको यहाँ पर तीन लोकेशंस देखनी है, एक तो होंडुरास देखना था, एक आपको एल साल्वाडोर देखना था और एक आपको ग्वाटेमाला देखना था। तो यहाँ पर ग्वाटेमाला वापस से मेंशन है तो देख लेना, नहीं देखा हो तो। सरोगेसी की बात की गई है तो हम तो यहाँ पर नहीं डिस्कस करें, पर आपको क्या पढ़ के आना है तो आपको सरोगेसी एक्ट देखना है और आपको ए आर टी एक्ट देखना है। दोनों ही एक्ट इंपॉर्टेंट है, सरोगेसी एक्ट, ए आर टी एक्ट। क्या न्यूज़ है तो न्यूज़ तो बेसिकली ये है कि इटली में जो फॉरेन बर्थ सर्टिफिकेट्स हैं सरोगेट चाइल्ड के, इसको यहाँ पर नहीं अप्रूवल मिलेगा। तो जिसका मतलब ये है कि फॉर एग्जांपल इटली का कोई कपल है और जो यहाँ पर यूएस गया और उसने यूएस में यहाँ पर सरोगेसी अवेल की और वो वापस से इटली में आया, तो उसका जो बच्चा होगा उसको यहाँ पर इमिग्रेंट की तरीके से ही ट्रीट किया जाएगा। तो ये यहाँ पर बात है। चिली की बात हम कर चुके हैं। बेसिकली यहाँ पर चिली ने कहा था कि इंडिया के साथ हम कोलैबोरेशन करना चाहते हैं लिथियम को माइन करने के लिए। ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ओ एन डी सी, तो ओ एन डी सी हम डिस्कस कर चुके हैं। Open network for digital commerce नहीं पता है तो देख लेना open network for digital commerce क्या है। Government slashes windfall gains tax, तो विंडफॉल गेन्स टैक्स हम डिस्कस कर चुके हैं, बस आपको ये पता होना चाहिए विंडफॉल गेन्स टैक्स इस नाम की कोई चीज़ नहीं है, जो लगता है उसका नाम है special additional excise duty, special excise duty, ठीक है। विंडफॉल टैक्स नहीं मिलेगा आपको कहीं, तो स्पेशल एडिशनल एक्साइज ड्यूटी। तो आई होप आपको सब कुछ क्लियर हो गया हो। अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप टेलीग्राम ग्रुप पर पोस्ट कर सकते हो। If you like the analysis you can like, share, subscribe, comment. Thank you and have a nice day.